Hello guys, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगी इस डर्टी से eraser को हम साफ़ किस तरह से करेंगे और इसे एकदम साफ़ सुथरा कैसे बनाएंगे। चलिए आज हम आपको बताते हैं। तो सबसे पहले हम एक यहाँ पर एक बॉयल में सरसों का तेल या फिर आप कोकोनट कोकोनट ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। और आपको देखिए लगाना है eraser पर। देखिए जैसे आप इसे धीरे धीरे रब करेंगे उतना ही आपको साफ़ निकलता नज़र आएगा। और ये देखिए इसको हम पूरा साफ़ कर लेते हैं सबसे पहले। और ये देखिए हमने पूरा इसको मतलब साफ़ कर लिया ऑयल वगैरह लगा के। अब इसके बाद हम इसको किसी कपड़े से, कॉटन या किसी कपड़े से इसको अच्छे से पोंछ देंगे। ये देखिए देखिए मैंने इसको तो साफ़ कर दिया और ये देखिए बस क्लीन निकल गई थी ये। और ये देखिए मैंने इसको थोड़ा साफ़ करा। और और हमें क्या करना है, एक बॉल बॉयल लेना है बोल, और उसके अंदर हमें थोड़ा सा पानी लेना है। और इस पानी में आप अपनी eraser को आप वॉश कर सकते हैं। इस तरह से थोड़ा सा साफ़ कर देंगे हम जितना भी ऑयल वगैरह है। जब इसको यूज़ करें तो हमारे हाथ से फिसले ना ये। और हमें क्या करना है, एक टूथ टूथब्रश लेना है, टूथब्रश। और उसके बाद हमें ना ऐसे इसको थोड़ा साफ़ करना है, जो भी इसकी डर्टी वगैरह क्लीनिंग है वो निकल जाए सारी। और ये देखिए पूरा साफ़ हो जाएगी ये। देखिए मैं यहाँ पे अभी कर रही हूँ ये क्लीन एकदम। उसके बाद मैंने इसको डर्टी साफ़ करने के बाद ब्रश से इसको फिर एक बार धोया ताकि जो भी इसकी डर्टी या फिर मैल वगैरह वो सारी निकल जाए। और इसको मैंने दोबारा एक कपड़े से पोंछा, साफ़ कपड़े से। और मैंने इसी तरह से बाकी सारी eraser भी साफ़ करी थी, देखिए। और ये बिल्कुल साफ़ निकली थी। और ये देखिए, आइए हम इसे टेस्ट करके देखेंगे अभी किस तरह से वर्क करती है। ये देखिए मैंने पहली eraser से करा तो ये मतलब बिल्कुल अच्छा रब कर रही थी। और ये देखिए दूसरी से भी करा, मतलब टोटल जितनी भी थी उन्होंने सारा कुछ अच्छे से इसको रब करा। और आप ये देख सकते हो। अगर आपको video पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Bye bye.